अगर आप मेरे चैनल को फर्स टाइम देख रहे हैं तो प्लीज नेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजीगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो आज मैं आपके साथ शेर कर रहे हूं मेरा सैटरडे में घर की सफाई करने के लिए क्योंकि सुबा सुबा जो मेरा काम होता है वो यही होता है नाश्ता बनाने के बाद मैं साइड डस्टिंग अगरा कर लेती हूं तो मैंने यहां पर सबसे पहले अपने बैटरूम के सफाई स्टार्ट कर दी है और आज सैटरडे है तो हिमाद बैसकोल नहीं गये है और वह यहां पर इसलिए कर बैठे है,,,,,, मुझे बहुत से जिद कर रहे हैं कि खिलोने की नहीं बनीए की मुझे खिलोने से खिलोगा लाकिन मैंने या हॉल की सफ़ाई की हैं विर सामयों को कि predis lavorति हुमें की हैं की। कि हमात्ती ख्यूता है को सुलने की मैं भी तो कि हमात्त की सामयों जो मैंने कल रात चेंज की थी तो मैं यहां पर अभी कर्टेंस को हटा रही हूं क्यूंकि मुझे यह जो खिड़की है वो क्लीन करना है और देखें मेरे क्लीन करने से पहले ही हिमाद यहां पर आ गये हैं डस्टिंग करने के लिए जाड़ू अगरा लेकर हिमाद बहुत माश मैं इसको हमेशा रफ कपड़े से साफ करती हूं जैसे के हिमाद की टी-शिर्ट वगरा होती है वैसे कपड़े मैं यहां पर यूज करती हूं इस जाली को साफ करने के लिए और बागी सब प्लीनिंग के लिए मैं हमेशा हिमाद की टी-शिर्ट ही यूज करती हूं और आज के लिए इस्तेमाल करती हूं तो यहां पर मैं बैट को क्लीन कर रही हूं क्योंकि यह भी गंदा हो गया है दूल मिट्टी वगरा जैसे मैं आपको बताया कि बहुत ज्यादा आ जाती है और हमारा जो एरिया है वो थोड़ा सा आउट साइड में आता है और यहां पर कंस्ट्र रोजाना घरता वहां पर मैं एक दिन छोड़ करती थी यानि कि एक दिन आड करती थी लेकिन यहां पर मैं रोजाना करती हूं क्योंकि हर चेगा कालग अलग होता है कहीं पर मिट्टी कम आती है कहीं पर ज्यादा दूल मिट्टी होती है और वैसे भी पेपर में डिकलेर किय मैं यूजरे को तरहा के बारा है, उसको मैं ऐसे पार चाफ गड़ा है , यहां पर देखिए रहाल लगाया है । नहीं जारे हमार्दनीना निय फेखिए हमार्दनीना काजल लगाया था, यहां पर लगाया है . जो टेडी पेर बताया था ना मैंने व्लोग आपको उसके एक दिन पहले उन्होंने काजल का कांड किया था और उसके बाद उन्होंने पॉडर वाला किया था तो चले बस मैं यहां पर जाडू बगरा लगा कर इसका पोचा लगा लोंगी तो जो मेरी क्लीनिंग है जो टो ऐदि एंटते कारी में दो पाउआ किलंग यहाल पाउले और प्रैडोड उन्होंने यहां ने जादू रघिस नवर से पाप आसे बड़न उन्होंने सके धार करें तो चले गए हैं बस मैं यहां पर क्लिंग वगरा करूंगी उसके बाद फ्रेश होकर हम लोग आज ब्रेक्पस्ट ठोड़ा सर लेट करेंगे और यहां पर हिमाद मुझे फिर से सता रहे हैं कि मुझे खिलोने दे दो बस चल रहा है तो चले बस मैं यहां की सफाई कर लेती हैं उसके बाद हम जाएंगे अपना ब्रेक्पस्ट बनाने के लिए तो डस्टिंग अगरा में सारी हो गई है बस मैं यहां पर लगा रहे हूं पोचा और मैं पोचे को भी अच्छे से नीचे से लगा रहे हूं क्यूंकि झाणां झाणा लूदा रहे हमाद MARY डस्टिंग और क्लीनिंग करें लूदा٬ है ना यह ब्लाका साथा उस पर बहूत जड़ाद धबर धबब हैं ब्लाक है तो जादा गंदा नहीं होगा लेकिन ब्लाक ही सज़दा गंदा होता है उस पर जल्दी धूल मिट्टी दिकर आती है तो चलिवस मेरा आलमोस्ट काम अभी कंपलीट हो गया है जो रोजना सुभा का ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है जिआए हम नाश्ता को नाश्ता करें या नहीं करें बस क्लीनिंग से में फ्यापर्ट होते हैं जब घर क्लीन जंकी होता है टो यहाँ चाटाई इसलि लागा रहे हैं और हिमाद को खेलना है अभी पैलने जो बहुत ही देर से जिद कर रहे तो अभी देखिए हिमाद का यहाँ पर क्या स्टार्ट होता है बस अभी सारे घर में फैला देंगे इसलिए मैं इनको देने रही थी क्योंकि मुझे पता है एक बार जब सारे खिलोने निकलते हैं तो हिमाद के बस यही चलता रहता है और इसमें ना कोई भी खिलोना पूरा सब तूटे फूटे हैं क्योंकि हिमाद का ऐसे होता है कि एक गाड़ी लेकर आएंगे और लाते लाते रास्ते में उसको तोड़ देंगे मैं आपको नेक्स व्लॉग में बताऊंगी कि हिमाद में क्या किया है अपने खिलोने के साथ में तो चरी बस मिलती हूं मैं आप से फ्रेश होने के बाद में और अभी मुझे हिमाद को भी नहलाना है असलालेकूम कैसे हो आप सब तो बहुत देर के बाद मैं आपसे मिल रही हूं क्योंकि काम में बिजी थी तो मैंने सोचा के पहले मैं पना काम कंप्लीट करती हूं उसके बाद मैं आपसे फ्रेश हो कर बा कि हिमाद तो अभी अंडा खाने की जित कर रहे थे लेकिन मैंने सूचा कि मैं उनको रोल देती हूं तो एक हेल्दी उनका ब्रेक्फस्ट भी हो जाएगा और सारी चीजें भी ठालेंगे जैसे कि उसमें अंडा आएगा और चिकन आएगा रोटी आएगी और सालेड आएगा सारे जो न्यूर्टियंट्स तो उनको मिल जाएंगे तो चली भी बनाते हैं ब्रेक्फस्ट और मैं भी ब्रेक्फस्ट में सिर्थ साइंड्वीच दोंगी क्योंकि मेरा भी ब्रेक्फस्ट करने का कोई मूड नहीं है और हिमाद बेडरूम में खेल रहे हैं तो चली अबी बनाते हैं अपना ब्रेक्फस्ट और ब्रेक्फस्ट बनाने से पहले मैं यहां पर लगा रहे हूं अगरवत्ति क्योंकि दो दिन से बारिश हो रही है कंटिनियूरसली जिसकी वज़ा से आज थोड़ा सा मौसम अच्छा है तो बारिश की वज़ा से गर में बहुत ही एक अ बशचा कि मैं अगरवत्ति लगा लेती हूं तो खुषबू आएगी बस यही मकसद है अगरवत्ति का और कोई मकसद नहीं है तो बस मैं इसको होल में रख देती हूं ताकि इसकी गर में आ जाए और मेरा घर महेक जाए खुषबू से हमार्ट के लिए नाष्ता और मेरी ल तो है इसलिए मैं छेट कर दो बना लेती हो। और लोल की रेसिपी आपके साथ नहीं सेर करें हैं। इसलिए मैं इसको बनाती हूं। झाल झाल तो चलिए हिमाद को हम नाश्ता दे लेते हैं और हिमाद माश्याललाद से खुश हो गया है रोल को देखकर और अभी मैं आपको दिखाती हूँ घर की हालत यह देखिए सारा सामान हिमाद ने यहाँ पर ऐसे फैला दिया है और मैंने सोचा हिमाद को के सोफे पर दे देती हूँ लेकिन हिमाद यहाँ पर बोल रहे हैं कि मुझे नीचे बैट कर खाना है अपने खिलोनों के साथ में यह देखिए घर में सारा सामानी दर दर बिख्रा पड़ा हुआ है तो चली बस मैं यहाँ पर बना रहे हूं अपना ब्रेट सैंडविच और मैं यहाँ पर बटर इसलिए डाल रहे हूं क्योंकि बटर डालने से जो सैंडविच है वह बहुत ही क्रिस्पी हो जाता है बाहर साइड से तो इसलिए मैं यहाँ पर ब्रेट डाल रहे हूं क्योंकि विना साइडविच मेरा बन गया है मैं इसी पर ठोड़ सी चाए भी चड़ा लेती हैं क्योंकि बिना चाएक चाय mor powerful में मैं कुक्स बिना चाइप कर दो है जो है वह अधूरा है और रही ब्रेकरश विशार हुआ वाइन मैंने चाह में अब यह सेकंड चाह ज़आ है तो ऑने चाह में आप लिए हैं यहां गाओ तो चलि ब्रेक्पफस्ट मेरा बन गया है बात कर लेती हूं आप भी आईए breakfast करने के लिए और आज मैं लंच नहीं बनाऊंगी क्योंकि कल मैंने जो बिर्यानी बनाई थी वो अभी भी रखी हुई है तो मैं उसी को गरम करकर हम और हिमाद दोनों खा लेंगे और वैसे हम सिर्फ दो हैं तो इसलिए मैं आज नहीं बना रही हूँ कल इंशालला मेरा भाई आ जाएगा तो हम देखेंगे क्या बनाना है और क्या नहीं बनाना है और मैंने आपको बताया नहीं कि मेरा भाई क्यों गाउं गया हुआ है और वो मेरे पास रहता है या फिर गाउं में रहता है तो मेरा जो फाई है वो गाउं में ही रहता है और वो वहीं पर पढ़ता है लेकिन अभी मैं उसको वहां से यहां पर इसलिए बुला रही हूँ ताके मैं उसको मदरसे में डाल सकूँ हमने recite किया है कि हम उसको मदरसे में इसलामी तालीम देंगे दीनी तालीम देंगे ताकि वो कुछ बन सके क्योंकि गाउं में जो है न वहां का माहूल थोड़ा सा खराब है जिसके वो बिगड रहा है तो हमने इसलिए यह सोचा है तो हम उसको फिर से जाएंगे मदरसे में डालने के लिए तो अभी मुझे थोड़ा सा काम है हमाद के पापा को फोन करके पूछूंगी मैं कि वो आएंगे या नहीं आएंगे अगर उनोंने बोल दिया कि जाना है तो अभी मैं दोपहर के बाद से थोड़ा सा बाहर जाओंगी क्योंकि मैंने आपको बताया कि मेरे भाई को मदरसे में डालना है और मुझे भी कुछ काम है तो इंशालला मैं दोपहर के बाद सोच रहे हूं कि बाहर जाओंगी तो देखते हैं क्या होता है तो चली बस नाश्ता में कर लेती हैं उसके बाद मैं आपसे मिलती हूं तो ब्रिक्फस्ट हमारा हो किया है तो अब मैं आपसे अराम से बैट कर बात कर सकती हूं क्योंकि हिमाद जो है वो वापिस चले के हैं नीचे अपने दोस्तों में खेलने के लिए आज सुबा से इमाद बहुत परिशान कर रहे हैं आपने देखा ना मेरी सफाई करने के बाद इमाद ने सारे खिलोने घर में फेक दिये थे तो मैंने उनको फिर से उठा कर रख दिया है तो वो फाइनली वो अपने दोस्तों के साथ नीचे खेलने के लिए गये हैं सुबा सुबा उठकर इजित कर रहे थे कि पापा सबको फोन करके बुलाओ नीचे खेलने के लिए वाद वियाईथी साहाब बोल रहे थे कि सबको नीचे फोन करके बुलाओ खेलने के लिए तो वे फाइनली बच्चों की आवास नीचे से आ रही थी तो वो चले गए है नीचे खेलने के लिए और अभी मैं बैटी हूँ आपसे बात करने के लिए आज है सैटरडे और ये व्लॉग आपको मिलेगा मंडे को यानि के 23rd सेप्टमबर को 23rd सेप्टमबर को मेरे एक सब्सक्राइबर है जिनका आईडी है खालिद एहमद और उनका नाम है अमरीन ताज तो आज उनका बर्थडे है तो मैनी मैनी हैप रिटन्स ऑफ दे अमरीन ताज जी तो आपको आपका बर्थडे बहुत-बहुत मुबारक हो आपके लिए बहुत सारी खुश्यां इस दिन में लेकर आए और आप हमेशा खुश रही है तो चलिए अभी मैं जा रही हूँ अपना थोड़ा सा काम करने के लिए मुझे आपको कुछ दिखाना है और आज मेरे एक और सब्सक्राइबर है उनके बेटे का बड़ थड़े है जिसका नाम है मुहमद अबुजर तो मुहमद अबुजर आपको आपका पैदाशी दिन बहुत बहुत मुबारक हो आपके नसीब बुलंद करें आपको हमेशा खुश रखें और आप बड़े होकर एक अच्छे इंसान बने अब आपको यहां पर दिखा रही हूं यह वाली कलिया इसमें ना कीड़ा लगा हुआ है मैंने यहां से एक दो कीड़े निकाले हैं यह देखिए सारी कलियों को खा रहे हैं वो तो अभी मैं बाहर जाओंगी तो मैं इसके लिए कुछ ना कुछ तो लाओंगी ताके जो मेरे पौदे है उसमें कीड़ा नहीं लगे तो चली बस मैं भी हमात को रेडी करती हूं उसके बाद हम लोग जाएंगे बाहर क्योंकि हमात के पापा ने बोल दिया है कि वो आ रहे हैं तो चली मिलती हूं मैं आपसे बाहर क्योंकि हूं मैं पौन का रहे हैं जाएंगी जाएंगे। तो हम लोग आ गये हैं बाहर और जो मेरा काम था वो कम्प्रीट हो गया है तो अभी हम लोग जा रहे हैं थोड़ा सा मार्केट में क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम है मैं सोच रही हूँ कि यहां पर मार्केट में आई हूँ तो एक अग लगे हाथ में कुछ ले लो कुर्टी तो वही मैं यहां पर देख रही हूँ और आज जो मौसम है माशाला से बहुत अच्छा है दो दिन से बारिश हो रही थी लेकिन आज मौसम ऐसा हो गया है कि बिल्कुल दूप में देखा नहीं जा रहा तो यहां पर मैं आई थी कुर्टी लेने के लिए यह वारे भीया से मैं हमेशा कुर्टी लेती हूँ रिगुलर यूज के लिए लेकिन आज भीया के पास बिल्कुल अच्छा कलेक्शन नहीं था तो मैंने यहां से कुर्टी नहीं लिए मैं दूसरी जगा जाओंगी वहां पर देखूंगी तो चलिए भी दूसरे दुकान में देखते हैं तो मैं यह वाले दुकान में आई थी यहां पर मैं फर्स टाइम आई हूँ बाहर से मैंने देखा अच्छे लग रहे थे कुर्टियां तो मैंने सोचा के देख लेती हूं यहां पर भी तो यहां पर जो कुर्टियां थी वह बिल्कुल खास भी नहीं थी और इनके रेट बहुत तो चलिए बस मैं यहां पर देख लेती हूं आप भी देखें मेरे साथ कौन-कौन से में कुर्टि देख रही हूं उसके बाद मैं आपसे घर पर बताऊंगी कि मैंने कौन सी कुर्टि ली है तो अब ही हम लोग आये हैं घर पर और मैंने यहां पर एक सूट लिया है कौटन का और एक कुर्टि मैंने यहां पर लिया है जो मुझे माशाला से पसंद आये थी तो मैंने ले लिया है और आज हमाद ने ना मुझे ऐसे बोला है कि मैं सोच भी नहीं सकती कि हमाद मुझे ऐसे बोलेंगे हम सोचते हैं कि बच्चे मासूम होते हैं बच्चों को कुछ नहीं पता होता है लेकिन बच्चों को ना सब पता होता है आप सुन लीजे कि हिमाद ने मुझे क्या बोला है मैं सोच नहीं सकती थी कि हिमाद मुझे ऐसा बोलेंगे हें तो सुना आपने हिमाद ने क्या बोला मुझे बोल रहे हैं कि भी बिलकुल कपड़े नहीं लेने का हैं मैं सोच रहे हैं मैं तब आज अपने पापा की साइड ले लिया न्युक्त सारी कूर्तियां देखने के बाद मईने वाली है जहें बहुत पर बहुत अच्छा प्रिंट है और इसका जो गला है उस पर मिरर वर्क है और थोड़ी सी एमराडरी उस पर है तो माशाला से बहुत अच्छा लग रहा था तो मुझे अच्छा लगा था तो मैंने ले लिया है आपको कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए पर मैं अपने इस लोग को यहीं पर एंड करती हूं मिलती हूं नेक्स लोग में दूआ में याद रखिएगा और व्लोग को लाइक जरूर कीजिएगा